नमस्कार, आप देख रहे हैं Zoom News. दिल्ली में काला कोट और ख़ाकी वर्दी आमने-सामने हैं। जी हां, वकीलों और पुलिस के बीच झड़प अभी तक किसी नतीजे पर नहीं पहुंच पाई है। पुलिस और वकीलों के बीच हुई 2 नवंबर की झड़प अब विरोध प्रदर्शन और आरोप प्रत्यारोपों के चरम पर हैं। इसी बीच दिल्ली के पुलिस कमिश्नर का कहना है कि उनके लिए यह संकट की घड़ी है। जी हाँ, वाकई संकट की घड़ी ही है कि कानून के रखवाले और कानून की पैरवी करने वाले एक दूसरे के आमने-सामने हैं और आरोप प्रत्यारोप जड़ रहे हैं। 2 नवंबर को तीस हजारी कोर्ट में वकीलों और पुलिस के बीच हुई हल्की झड़प गोली चलने की वारदात में बदल गई और मामला यहां तक पहुंच गया कि देश भर में वकील और पुलिस एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी और प्रदर्शन तक करने को मजबूर हो रहे हैं। तीस हजारी कोर्ट में पुलिस वैन और एक अधिवक्ता की गाड़ी टकराने को लेकर शुरू हुआ विवाद खासा बढ़ गया। आप ये वीडियो देख सकते हैं कि किस तरह से दिल्ली में इस घटनाक्रम के बाद हालात बेकाबू हुए, राह चलते लोगों से मारपीट की जाने लगी, यहां तक कि पुलिस थाने में भी घुसकर वकीलों द्वारा किस तरह से हिंसक घटनाक्रम को अंजाम दिया गया। वकीलों का कहना है कि पुलिस भी इससे पीछे नहीं रही। देखने वाली बात यह है कि कानून और व्यवस्था की जिम्मेदारी संभालने वाली पुलिस अब अपने आप को डीमोरलाइज बताते हुए शांतिपूर्वक प्रदर्शन कर रही है। पुलिस अपनी तख्तियों पर हाउस द जोश लो सर लिखते हुए और भी तमाम तरह के नारे लिखते हुए शांतिपूर्वक प्रदर्शन करते हुए अपने लिए न्याय मांग रही है। दिल्ली पुलिस कमिश्नर ने कहा है कि दिल्ली पुलिस हमेशा से चुनौतियां देखती आई है, हम हर परिस्थिति को हैंडल करते हैं। पिछले दिनों जो कुछ हुआ है वह परीक्षा की घड़ी है। उनका कहना है कि हालात में अब सुधार हैं। कमिश्नर ने न्यायिक जांच का हवाला देते हुए पुलिस के कार्मिकों को ड्यूटी पर लौटने के भी निर्देश दिए हैं। पहली बार ऐसा मौका है कि इतने बड़े पैमाने पर इस घटनाक्रम को लेकर देश भर में प्रदर्शन हो रहे हैं। पुलिस और वकील इस मुद्दे को लेकर एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोपों से हट नहीं रहे। देखने वाली बात यह है कि मामला कहां तक पहुंचता है। अलग अलग एजेंसियां इसकी जांच में जुटी हैं। एसआईटी को इस मामले की जांच का जिम्मा दिया गया है कि गलती आखिर किसकी थी। केंद्रीय मंत्री ने भी अपनी रिपोर्ट सौंपी है और दिल्ली हाईकोर्ट इस मामले की अपने स्तर पर भी जांच कर रहा है। इसी जांच के मद्देनज़र कमिश्नर ने कहा है कि परीक्षा के साथ साथ उनके लिए प्रतीक्षा की भी घड़ी है। वहीं बार काउंसिल ऑफ इंडिया के चेयरमैन मनन कुमार मिश्रा इस मामले में कह चुके हैं कि वकीलों के साथ ज्यादती हुई है। ज्यादती किसने की, किसके साथ हुई, यह तो जांच का विषय है। अधिकाधिक खबरों के लिए जुड़े रहिए, सब्सक्राइब कीजिए Zoom News.